हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम Rpsc 1st grade GK में शैक्षिक प्रबंधन का अगला topic शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार कौन कौन से हैं वो पढ़ेंगे, जिसमें पहला आता है शैक्षिक उपग्रह Edusat. ये Edusat जो है ये शिक्षा के क्षेत्र में भारत में स्थापित होने वाला प्रथम कृत्रिम उपग्रह था। शिक्षा के क्षेत्र में इसरो ने एक उपग्रह स्थापित किया जिसे Edusat कहा जाता है और ये भारत में स्थापित होने वाला प्रथम शिक्षा के क्षेत्र में कृत्रिम उपग्रह था। और इस शैक्षिक उपग्रह Edusat को जी सेट थ्री भी कहा जाता है। इसके बाद आएगा Edusat की स्थापना और राजस्थान में Edusat की भूमिका। तो याद रखिएगा इसे जी सेट थ्री भी कहा जाता है Edusat को, तथा ये शिक्षा के क्षेत्र में भारत में स्थापित होने वाला प्रथम कृत्रिम उपग्रह था। अब आता है Edusat की स्थापना कब हुई थी। इसरो द्वारा 20 सितंबर 2004 को श्री सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश से G S L V M K one F O one द्वारा छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर अंतरिक्ष में स्थापित किया गया था ये Edusat उपग्रह, जो भारत में स्थापित होने वाला शिक्षा के क्षेत्र में प्रथम कृत्रिम उपग्रह था। कब स्थापना हुई? 20 सितंबर 2004 को। किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। और कहां से हुई? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश से। कितने किलोमीटर की दूरी पर? छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर अंतरिक्ष में स्थापित किया गया था। Edusat में फाइव के you band transponder और छह सी बैंड ट्रांसपोंडर होते हैं। अब अपन देखते हैं ट्रांसपोंडर क्या होता है। ट्रांसपोंडर एक ऐसी डिवाइस है जो कि पूछे गए सिग्नल की प्रतिक्रिया में सिग्नल पहचान कर उसे वापस भेजता है और संचार उपग्रह जो होते हैं उसे ट्रांसपोंडर अपलिंक फ्रीक्वेंसी सिग्नल इकट्ठा करता है और वापस उसे पुनः रिट्रांसमिट कर देता है। यह थोड़ा डिफिकल्ट है, समझ में नहीं आएगा, इसे थोड़ा सा इजी वे में समझते हैं। ट्रांसपोंडर क्या होते हैं? एक विशिष्ट संकेत प्राप्त करने के लिए या सिग्नल प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया गया विद्युत उपकरण ट्रांसपोंडर कहलाता है। ये एक राडार डिश होती है जो कि व्यापक क्षेत्र को स्कैन करने के लिए यूज में ली जाती है। अब आता है Edusat के पहले चरण में कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के शिक्षण संस्थानों को जोड़ा गया था। आपसे पूछ लिया जाए कि Edusat के पहले चरण में जोड़े जाने वाले शिक्षण संस्थान वाले राज्यों में कौन सा नहीं है, तो कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश सबसे पहले इन तीन राज्यों के शिक्षण संस्थानों को जोड़ा गया था। लेकिन वर्तमान में Edusat के द्वारा साठ हजार क्लासरूमों को जोड़ा गया है, शिक्षण संस्थानों को जोड़ा गया था पहले कर्नाटक, महाराष्ट्र और एमपी के Edusat के पहले चरण में, लेकिन वर्तमान में Edusat के द्वारा साठ हजार क्लासरूमों को जोड़ा गया है। अब इसके बाद आता है।
Edusat से कर्नाटक की विश्वेश्वरैया टेक्निकल यूनिवर्सिटी तथा महाराष्ट्र की वाईवी चौहान ओपन विश्वविद्यालय और मध्य प्रदेश के राजीव गांधी टेक्निकल यूनिवर्सिटी को भी जोड़ा गया था। सबसे पहले Edusat के माध्यम से कौन से राज्यों के शिक्षण संस्थानों को जोड़ा गया था? कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। और कर्नाटक की विश्वेश्वरैया टेक्निकल यूनिवर्सिटी, महाराष्ट्र का वाईवी चौहान ओपन विश्वविद्यालय तथा एमपी के राजीव गांधी टेक्निकल यूनिवर्सिटी को भी Edusat के माध्यम से जोड़ा गया है। अब आता है राजस्थान में Edusat की क्या भूमिका है। राजस्थान में Edusat योजना का प्रारंभ 22 अप्रैल 2006 को शिक्षा संकुल जयपुर में किया गया था। राजस्थान में Edusat योजना का प्रारंभ 22 अप्रैल 2006 को शिक्षा संकुल जयपुर में किया गया। वर्तमान में राजस्थान में Edusat की कितनी साइट्स हैं? तो वर्तमान में राजस्थान में Edusat की 43 साइट्स हैं, 43 साइट्स हैं, जिसमें 30 डॉक्टर्स, 8 सीटीई कॉलेज टीचर एजुकेशन, एक एसआईआरटी, 2 आईएएससी मतलब उच्च अध्ययन शिक्षण संस्थान और एक प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर तथा एक शिक्षा संकुल जयपुर में इनका संचालन होता है और इनका संचालन कार्यालय है। तो आप देखिए 43 साइट्स में 30 डॉक्टर्स, 8 सीटीई, एक एसआईआरटी, 2 आईएएससी और एक प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर तथा एक शिक्षा संकुल जयपुर में इनका संचालन होता है। एस, इसके Edusat के उद्देश्य क्या क्या है कि Edusat के माध्यम से भारत में दूरस्थ शिक्षा प्रणाली को प्रभावी ढंग से चलाना तथा दूर दराज और ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा का एक वैकल्पिक माध्यम विकसित करना और दूर दराज के छात्रों को सीधे शिक्षक से जोड़ना ही इसका प्रमुख कार्य है। जो दूर दराज के जो छात्र हैं वो शिक्षण नहीं प्राप्त कर पाते, शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते, उन्हें Edusat के माध्यम से शिक्षा प्राप्त करवाना ही इस Edusat का प्रमुख उद्देश्य है या कार्य है। या आपका हो गया राजस्थान में Edusat शैक्षिक उपग्रह। फिर अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे ज्ञानवाणी और ज्ञान दर्शन। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।